बर्लिन फिल्म फेस्टिवल में धूम मचाने के बाद अब फिल्म गली बॉय देश के थेटरों में धूम मचा रही है इसी के चलते फिल्म के रिलीज से एक दिन पहले ही बॉलुड के लिए रखी गई ये खास स्क्रीनिंग इस मौके पर गली बॉय की डिरेक्टर जोया अख्तर के पिता जावेद अख्तर भी नजर आए फिल्म के स्टार कास्ट और टीम तो यहां मौजूद ही थी जिनके अलावा यहां डिनो मौरिया, जहावेद अख्तर, अर्दिया मिर्जा, जिम सरफ, अली फजल, अननिया पांडे और कई अन्या बॉलिविट के कलाकार इस खास स्क्रीनिंग में शरीक हुए फिल्म में मुख्य भूमिका निभाने वाले रणवीर यहां भी लाइम लाइट लूट गए और हमेशा की तरह इस बार भी वो अपने अतरंगी अंदाज में नज़र आए और उनके फैंस उन्हें देख ऐसे चिलाने लगे कि मानो गली बॉई का किदार रणवीर से ज़ादा दर्शकों के गरीब हो क्या हो नर्देशक जोया अख्तर की ये फिल्म अपने ट्रेलर रिलीज के साथ ही चचचा में है फिल्म देखने वालों के मताबिक इसका भविश्य बॉक्स आफिस पर अच्छा माना जा सकता है हालांकि फिल्म की टिपिकल मुंबईया भाशा और इसकी लंबाई फिल्म को थोड़ा तक्रीफ देने वाली है वीडियो डिस्क अमरजाला डाट कॉम